एक महीने पहले पुणे में ज्वेलर्स की दुकान में हुई लूट की वारदात के दोनों आरोपी vadodara शहर में छिपे हुए थे। इसी सूचना के आधार पर महाराष्ट्र क्राइम ब्रांच पुलिस और vadodara क्राइम ब्रांच पुलिस ने साथ मिलकर इन दोनों ही आरोपियों को शहर से गिरफ्तार कर लिया है और vadodara क्राइम ब्रांच पुलिस के द्वारा सभी कानूनन कार्रवाई पूरी करने के बाद इन दोनों आरोपियों को महाराष्ट्र क्राइम ब्रांच को सौंपा गया। आपको बता दें कि एक महीने पहले पुणे में ज्वेलर्स की दुकान में फायरिंग कर 10 लाख रुपए की लूट चलाने वाली वारदात हुई थी। 25 नवंबर की यह घटना है जब पुणे के कोथरूड रोड पर स्थित ज्वेलर्स शोरूम में फायरिंग किया गया और 10 लाख से ज्यादा के गहनों की लूट की गई और इस लूट में शामिल दोनों ही आरोपी vadodara शहर में छिपकर बैठे होने की जानकारी महाराष्ट्र क्राइम ब्रांच पुलिस को मिली थी और इसी जानकारी के आधार पर महाराष्ट्र क्राइम ब्रांच पुलिस ने vadodara क्राइम ब्रांच पुलिस को साथ रखकर शहर के सयाजीगंज इलाके में स्थित एक लॉज से दोनों ही आरोपियों को पकड़ लिया। पुलिस ने इन दोनों ही आरोपियों से पिस्तल, तीन जिंदा कारतूस और एक चाकू तथा दो मंगलसूत्र भी बरामद किए हैं। साथ ही आपको यह भी बता दें कि पकड़े गए दोनों आरोपी में एक सस्पेंडेड पुलिस जवान भी शामिल है। vadodara पुलिस की मदद से दोनों आरोपियों को पकड़ने में महाराष्ट्र क्राइम ब्रांच पुलिस को सफलता हासिल हुई है और vadodara क्राइम ब्रांच पुलिस ने इन दोनों ही आरोपियों को पकड़ने के बाद सभी कानूनन कार्रवाई के चलते बाद में इन दोनों ही आरोपियों को महाराष्ट्र क्राइम ब्रांच पुलिस को सौंप दिया गया और अब महाराष्ट्र क्राइम ब्रांच पुलिस के द्वारा इन दोनों को ही महाराष्ट्र ले जाने के लिए रवाना कर दिया गया है।